आप सब कैसे हैं आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे विल्कम बैक टू दी चैनल ओडिया कुकिंग विद यासमीन आज हम बनाएंगे हाप एक फ्राय बहुत ही डिफ्रेंट वे बनाएंगे चले स्टार्ट करते हैं कैसे यह बनता है हमने ऑईल गरम करने के लिए हां र प्रेंग ले लिया था इसे बॉल करकी साप लगा दिया है दिखे और हमें चाहिए मैदा और ब्रेड क्रम्स जो के हमने घर पर ही ब्रेड को इसे ब्लेंड कर लिया है मैयनीज और कोरियंडर लिप चॉप और चिली फ्लेक्स आप सेज्वान सॉस ले सकते हैं नॉर्माल हम एक का जो एलो पाट होता है इसे हम निकार लेंगे इसे एक को दुझे बावल पर हुआ है हुआ है है हम आप का पड़ेंड को कि है मैं इसे निकार लिया है अब इसे त्रेस कर लेंगे इसे एक सॉस बना लेना है इस पर अब इस पर हम डाल देंगे तू टेबल सी पूटमर भड़ें डाल देंगे मायनीज अब इस पर डाल देंगे टू टी स्ट्रूम से ज्वान सास आप चाहे तो पास्ता सास पीजा या पास्ता सास भी डाल सकते हैं और नॉर्मल जो हम लोग का टमाटो कैचप आता है वो भी आड़ कर सकते हैं अब इसे हम मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से और थोड़ा आड़ कर देंगे पेपर बाउडर काली मिर्च के पाउडर अब हमारा सॉसेज तयार है अब इसे साइप पे रख देता है अब हमने एक से एलो पाट निकाल लिया था अब हमने एग लिया था इसे हमने बीट कर लिया है इस पर हम डाल देंगे थोड़ा सा पेपर पाउडर और ब्रेट क्रंज में भी डाल देंगे एक्रम्स में पेपर पाउडर और मैदा पर भी डाल देंगे ठोड़ा पेपर पाउडर एक सारे चीजें हम लोग थोधर सॉल्ट भी आड़ कर देंगे जिसे हम मिक्स कर लेंगे और यह हमारा अच्छी तार से जर्ण हो चुका है अब अब एक से लेंगे और इसे डिप कर देंगे फिर से मैदे पर डिप कर लेंगे फिर से इस पर डिप करेंगे पर देंगे खिर हम ब्रेड क्रॉंड में मिक्स कर लेंगे हम से अड़े परसे कोटिंग कर लेंगे और या चाहे तो इसे जysisे जल्दी बही इसे फ्राय कर सकते हैं या फ्रीस पर 01 कित सेट होने के लिए भी आप रख सकते हैं देखिए हमने कोट कर लिया है अब इसे फ्राइ कर लेगे अब इसे हम पलट लेता है देखे किसना अच्या प्रिस्पी फ्राइ बना है किस पी वह प्राइ हुआ है अब यह तैयार है हम निकाल लेते हैं इस्टिशू पेपर डाल कर एक प्लेक पर ट्रांसपर कर लेते हैं हमारे और जितने बच्चे हुए अंडे थे इसे भी हमने फ्राइ कर लिया है अब एक प्लेट पे इसे हम इसे सजा लेंगे कितना क्रिस्पी है क्योंकि ब्रेट क्रम्स है इस बज़े से बहुत ही क्रिस्पी बनता है अब हमने जो सॉस बनाया था इसी भी हम इस पर पूर कर देंगे अब इसमें डाल दिया है अब इसके ओपर थोड़ा सा चीली फ्लेक्स भी आड़ कर देंगे अब चाहते इसके उपर चीज भी आड़ कर सकते हैं जब बच्चों को पसंद आता है तो आड़ करके दे सकते हैं या स्किप कर सकते हैं प्राड कर देंगे हरा धन्या हाप एक क्रिस्पी फ्राइब बन के तयार है आप धर पे जरूर ट्राइब करें फिर मिलते हैं नेक्स ट्रेसिपी के साथ तिल देना आला हाफीज बाबाई टेक क्यार